Hello, welcome back to my channel. मैं हूं Doctor Maithili Deshpande. आज मैं बात करने वाली हूं wisdom tooth के बारे में, यानी जिसे हम अक्कल दाढ़ भी बोलते हैं। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि अगर अक्कल दाढ़, नहीं तो जिसे हम wisdom tooth भी बोलते हैं, उसमें अगर दर्द हो, नहीं तो उसमें कुछ भी तकलीफ़ हो, तो उस दांत को बचा लेना चाहिए या उस दांत को निकाल लेना चाहिए, और वो क्यों। सबसे पहले हम थोड़ी सी wisdom tooth के बारे में जानकारी लेते हैं। wisdom tooth यानी जिसे हम अक्कल दाढ़े भी बोलते हैं, हमारे मुंह में चार अक्कल दाढ़े रहती है। दो ऊपर के साइड रहती है सबसे एंड में और दो नीचे के साइड रहती है सबसे एंड में। अठारह साल के बाद wisdom tooth कभी भी आना शुरू हो सकते हैं। वैसे देखा जाए तो हमारे मुंह में चार wisdom tooth रहते हैं, लेकिन काफ़ी लोगों में ऐसे भी पाया जाता है कि चारों जो wisdom tooth रहते हैं वो बाहर आते ही है, ऐसा नहीं है। वो सब डिपेंड करता है कि आपके जॉ साइज़ के ऊपर, यानी जो आपकी हड्डी है उसकी साइज़ कितनी है, wisdom tooth को बाहर आने के लिए उसमें जगह है या नहीं। अगर जगह रहती है तो वो बाहर आते हैं, अगर जगह नहीं रहती है तो वो अंदर अटक जाते हैं, नहीं तो जैसे भी जगह मिलती है वैसे वो टेढ़े मेढ़े बाहर आ जाते हैं। अभी ये देखते हैं कि हर वक्त wisdom tooth बाहर आते वक्त तकलीफ़ क्यों होती है। वो सीधा भी हो तो भी तकलीफ़ होती है, टेढ़ा भी हो फिर भी तकलीफ़ होती है। तो अभी हम ये देखेंगे कि तकलीफ़ क्यों होती है। यूजुअली यानी जितने भी हम लोग पेशेंट देखते हैं उसमें ज़्यादा करके विजडम टीथ के जो पोजीशन है, यानी वो तीन ज़्यादा मोस्ट कॉमन पोजीशन रहते हैं। एक तो रहता है स्ट्रेट, दूसरा यानी जो रहता है एंगुलेटेड, और तीसरा रहता है पूरा स्लीपिंग पोजीशन कि पूरा वो आ, सोया हुआ है यानी हॉरिजॉन्टल हो, ऐसे पोजीशन रहते हैं। पहला है कि स्ट्रेट आना, यानी wisdom tooth जो है वो आ, सीधा ही है हमारे बाकी के दांत के जैसा और वो वैसे ही बाहर आता है। सीधा होने के बावजूद भी हमें आते वक्त तकलीफ़ होती है, नहीं तो वो बाद में भी तकलीफ़ देता है। तो ऐसा क्यों? आ, जैसे मैंने पहले भी बताया कि wisdom tooth जो आता है वो सबसे एंड में आता है, यानी हमारी जो जॉ बोन रहता है उसमें सबसे आखिरी में हमारे wisdom tooth आते हैं। तो आ, क्या होता है कि जहाँ पे wisdom tooth रहता है सबसे एंड में, उसके बाद हमारी हड्डी के जो ऊपर की आ, मसूड़े रहते हैं उनकी शुरुआत हो जाती है। तो क्या होता है कि जैसे अभी ये हमारा wisdom tooth है और wisdom tooth के ऊपर यहाँ पे हमारा मसूड़ा है कि जिनकी वहाँ से शुरुआत हो जाती है हड्डी के ऊपर की, तो वहाँ पे ना काफ़ी बार खाना फंसने लगता है। हमारे मसूड़ा और दांत के बीच में एक हल्का सा पॉकेट जैसा बन जाता है कि जहाँ पे खाना फंसना शुरुआत हो जाती है और वो जो खाना रहता है वो हम ठीक से निकाल नहीं पाते क्योंकि हमारा ब्रश वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाता है। तो वैसे ही फूड पार्टिकल्स वहाँ पे रहते हैं और जिसके वजह से हमारे जो मसूड़े हैं उनमें इन्फ्लेमेशन होना, मसूड़ों में थोड़ी सी हल्की सी सूजन आना, ये सब शिकायतें शुरू हो जाती है।
ये जो रहती है शिकायतें वो हो सकता है कि दो तीन दिन के बाद अपने आप सेटल भी हो जाती है, यानी चले भी जाती है, लेकिन कुछ महीने के बाद फिर से ये तकलीफ़ देना शुरू हो जाती है। दूसरा है कि wisdom tooth एंगुलेटेड आना। एंगुलेटेड यानी क्या कि हमारा ये नॉर्मल दांत है, उसके पीछे सबसे आखिरी में wisdom tooth आता है तो वो ऐसे आता है, यानी तिरछा आता है उसके साथ। तो क्या होता है काफ़ी बार जब वो तिरछा आता है तो यहाँ पे एक स्पेस बन जाती है, तो वहाँ पे खाना फंसना शुरुआत हो जाती है। काफ़ी बार ये भी होता है कि हमें पता ही नहीं चलता कि वहाँ पे खाना फंस रहा है और वो खाना हम फ्लॉसिंग से नहीं तो ब्रशिंग से निकाल नहीं पाते क्योंकि वहाँ तक हमारा फ्लॉस नहीं जा पाता ठीक से और ब्रश भी नहीं जा पाता है, तो वो खाना वहीं पे रहता है और उसके बाद दांतों में जो हम सड़न बोलते हैं उसकी शुरुआत हो जाती है। wisdom tooth में तो शुरुआत हो ही जाती है, लेकिन उसके बगल वाला दांत की जो हमारा नॉर्मल दांत है, जो दांत हमारे खाना खाने में हमें मदद करता है, तो उस दांत को भी पीछे के साइड से सड़न लग जाती है। तो इसीलिए wisdom tooth की ऐसे जो एंगुलेटेड wisdom tooth है कि जिनमें तकलीफ़ नहीं है फिर भी उनकी ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है। अभी जो तीसरा पाया जाता है वो यानी स्लीपिंग पोजीशन, यानी पूरा जो हॉरिजॉन्टल रहता है, जैसे अभी ये नॉर्मल दांत है और ये कम्प्लीटली उसके साथ ऐसे हॉरिजॉन्टल रहता है। तो क्या हो जाता है कि ये बाहर आ ही नहीं पाता क्योंकि उसका जो डायरेक्शन है वो ही अलग रहता है। तो वो जो सामने का दांत है उसको धीरे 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 पुश करने लगता है। जिस जहाँ पे वो पुश करने लगता है वहाँ पे उसका जो सामने का हमारा अच्छा दांत है बगल वाला, उसको पीछे के साइड से रिजॉर्प्शन की शुरुआत हो जाती है। तो यानी हमारा जो नॉर्मल दांत है कि जो हम खाने पीने में यूज़ करते हैं, जिसे हम दूसरी दाढ़ बोलते हैं, उस उस दांत को wisdom tooth तकलीफ़ देने लगता है। तो इसीलिए अगर ऐसे भी पोजीशन हो तो भी उसकी ट्रीटमेंट करवा लेनी चाहिए। तो अगर हमें wisdom tooth के जो बगल वाला दांत है कि जो हमें हमारे खाना चबाने में मदद कर देता है, तो अगर उसे सेव करना है तो जब आप जनरल चेकअप के लिए आपके फैमिली डेंटिस्ट के यहाँ पे जाते हो तो वो कुछ जब एक्सरेज निकालते हैं, फुल माउथ एक्सरे, तो उनके पास जो छोटे छोटे एक्सरे रहते हैं वो अगर निकालने के बाद ये पता चलता है कि वहाँ पे wisdom tooth है लेकिन वो टेढ़ा है, नहीं तो वो तकलीफ़ दे रहा है सामने के दांत को, तो त, तो तभी अक्कल दाढ़ को निकालना ही बेहतर होगा। अभी ये देखते हैं कि wisdom tooth की ट्रीटमेंट क्या हो। जो मैंने दूसरा और तीसरा ऑप्शन बताया, यानी जिसमें wisdom tooth हमारा एंगुलेटेड होता है और पूरा हॉरिजॉन्टल रहता है, इन दोनों केस में wisdom tooth निकालना ही ज़्यादा बेहतर है। अभी ये सवाल आता है कि क्यों निकालना बेहतर है, तो उसके कुछ रीजंस मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहला रीज़न है कि wisdom tooth हमारे खाने में ज़्यादा मदद नहीं करता है, यानी हम हमने अगर wisdom tooth निकाल भी दिया तो भी हम खाना अच्छे से चबा सकते हैं।
खाना खाने के लिए हमारी पहली दाढ़ और दूसरी दाढ़ ही ज़्यादा मदद करते हैं, खाना चबाने में अक्कल दाढ़ ज़्यादा मदद नहीं कर पाती। इसीलिए अगर अक्कल दाढ़ हम निकाल भी लेते हैं तो भी हम ठीक से खाना चबा पाते हैं। अभी दूसरा रीज़न ये है कि wisdom tooth निकालने के बाद उस दांत को हमें रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं रहती है। कैसे रहता है, हम कोई भी हमारा नॉर्मल दांत यानी wisdom tooth छोड़ के जो भी हम दांत निकालते हैं उस वक्त हम यूजुअली रिकमेंड करते हैं कि जल्द से जल्द उस दांत को रिप्लेस कर दीजिए, क्योंकि हम जब नॉर्मल दांत निकाल लेते हैं तो उसके बाद हमारे दांतों में गैप्स होने की शुरुआत हो जाती है। लेकिन wisdom tooth केस में ये प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि क्योंकि wisdom tooth सबसे पीछे रहता है तो वहाँ पे रिप्लेसमेंट की ज़रूरत नहीं रहती है। तीसरा है कि अगर हमने wisdom tooth सेव करने की कोशिश की, हमारी अक्कल दाढ़ अगर सीधी रहती है तो काफ़ी बार हम उसे बचाने का प्रयास कर सकते हैं, तो ऐसा प्रयास कर सकते हैं। लेकिन जब हम wisdom tooth को यानी अक्कल दाढ़ को बचाने की ट्रीटमेंट करते हैं तो वो ट्रीटमेंट करने के लिए यानी यूजुअली हम बचाने के लिए रूट कनाल ट्रीटमेंट में तो फिलिंग्स करते हैं, तो रूट कनाल ट्रीटमेंट करने के लिए wisdom tooth की एनाटॉमी बहुत डिफरेंट रहती है, तो रूट कनाल ट्रीटमेंट करने के लिए भी थोड़ा सा मुश्किल जाता है। एक तो उसका विजिबिलिटी बहुत कम रहता है क्योंकि सबसे एंड में रहता है तो वो दिखता नहीं है आंखों को ठीक से, उसकी जो कनाल्स रहती है वो अलग रहती है। और रूट कनाल होने के बाद हम जो दांत को प्रोटेक्ट करने के लिए कैप देते हैं वो हम wisdom tooth में नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि सबसे पीछे होने के कारण कैप बनाने के लिए वहाँ पे जगह ही नहीं रहती है। तो कैप ना होने के कारण वैसे भी जो हम रूट कनाल करते हैं उसका लाइफ बहुत ही कम हो जाता है, तो वो आपको बार बार तकलीफ़ देने लगता है। तो इसीलिए अगर wisdom tooth में कुछ भी पेन हो, शिकायत हो, तो उस दांत को निकालना ही ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये था आज का वीडियो। आपकी जो भी क्वेरीज होंगी इसके रिलेटेड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching and take care.